Hello students, welcome to in this session. मेरा नाम है Harjinder, faculty of physics, Vidya Mandir classes. तो आज के सेशन के अंदर अपने पढ़ने वाले हैं RAY OPTICS के अंदर Microscope के बारे में, जिसके अंदर अपने पढ़ेंगे सिंपल Microscope और कंपाउंड Microscope, और इसके ऊपर अपने करेंगे एक तो न्यूमेरिकल, जिससे अपने जो कंसेप्ट है वो भी क्लियर होंगे, और जो इनके फॉर्मूलाज हम कैलकुलेट करते हैं वो किस तरीके से आते हैं वो भी अपने डेरिवेशंस को भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। लेकिन आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपके लिए गुड न्यूज लेकर आया हूं, जिन्होंने NEET 21 के लिए फोकस कर रखा है उनके लिए। उनके लिए एक जो क्रैश कोर्स है वो स्टार्ट हो चुका है 27 जैन से। इस क्रैश कोर्स के अंदर आपको जो इंडिया के टॉप टीचर्स हैं वो टीच करवाने वाले हैं, जो कि बेसिकली कोटा और अदर पॉपुलर जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है वहां से हैं। इसके अंदर आपको लाइव क्लास मिलेगी, जिसके अंदर आप टीचर से लाइव इंटरेक्शन करोगे, और इसके साथ ही आप चलती हुई क्लास के बीच में डाउट पूछ सकते हो, जो टॉप डाउट होंगे उनको डिस्कस किया जाएगा यहाँ। इसके अलावा आपके लिए टेस्ट सीरीज ऑर्गेनाइज की जाएगी, जिसके अंदर पूरे सिलेबस के टेस्ट होंगे। पूरे सिलेबस के अलावा इस सिलेबस को पार्ट्स के अंदर डिवाइड करके भी उनके टेस्ट लिए जाएंगे। प्रैक्टिस के लिए आपके पास एक क्वेश्चन बैंक रहेगा, जिसके अंदर मोर देन 6000 क्वेश्चंस होंगे, और इतने क्वेश्चंस की यदि आप प्रैक्टिस कर लो, ये इतने इस लेवल के क्वेश्चन होंगे कि यदि इनकी प्रैक्टिस आप कर लेते हो तो NEET के अंदर आपको ऐसे क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेंगे जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपने ना कर रखे हों। इसके लिए जो हम फीस ले रहे हैं वो बेहद कम है। यदि मैं ऑफलाइन प्लेटफॉर्म की बात करूं तो वहां पर क्रैश कोर्स के लिए कम से कम 30,000 चार्ज किया जाता है। यदि मैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की बात करूं वहां पर भी क्रैश कोर्स के लिए कम से कम 10,000 चार्ज किया जाता है, लेकिन जो Doubtnut आपसे ले रहा है वो सिर्फ 3,000 चार्ज कर रहा है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको Doubtnut के ऐप में जाना है, तो वहां आपको फर्स्ट इंटरफेस शो होगा। इसमें आपने लाइव क्लास पर प्रेस करना है तो आपको सेकंड इंटरफेस दिखेगा। इसमें आपने बाय नाउ पे प्रेस करना है तो थर्ड इंटरफेस दिखेगा। इसमें आपने फिर से बाय नाउ पे प्रेस करना है तो आपको फोर्थ इंटरफेस दिखेगा। यहां से आपने पेमेंट करनी है और आप इस तरीके से इस कोर्स के अंदर एनरोल हो जाओगे। तो इस कोर्स से रिलेटेड यदि आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट है तो स्क्रीन पर एक कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, इस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करें और अपना डाउट क्लियर करें। कॉन्टैक्ट नंबर है zero one two four seven one five eight two five zero. तो आप में से जो स्टूडेंट इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं वो मुझे पोल के अंदर बताओ, और जो स्टूडेंट इस लेक्चर को यूट्यूब या किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं वो मुझे कमेंट्स के अंदर बताओ कि मैं इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहता हूं। हाँ guys, very good guys, very good, बहुत अच्छे।
हाँ गाइस, ओके गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक जिसमें अपने पढ़ने वाले हैं Microscope के बारे में। देखो, Microscope जो यूज किया जाता है वो छोटे, बहुत छोटे जो ऑब्जेक्ट होते हैं माइक्रो लेवल के, उनको बड़ा करके देखने के लिए यूज किया जाता है। यानी कि ये उसी ऑब्जेक्ट की इमेज को थोड़ा बड़ा करके दिखाएगा, इसलिए हम इसका यूज करते हैं Microscope का। लेकिन सिर्फ इमेज को बड़ा करके दिखाने का यहां पर कंसेप्ट नहीं है, तो अपने समझे कि इसके पीछे कंसेप्ट क्या है कि कोई भी चीज हमें क्लियर कब दिखती है और कोई भी चीज हमें जो अनक्लियर है वो कब दिखती है। अब इसको समझे। देखो फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, मैं इसको यदि कुछ डिस्टेंस पर रखकर देखूं तो इस पर जो भी कुछ लिखा हुआ है, जो भी यहां पर प्रिंट किया गया है, वो मैं उसको देख सकता हूं, इसके हर पॉइंट को देख सकता हूं। यदि मैं इसको दूर कर दूं, ऑब्जेक्ट है तो उतना ही ना, मैंने इसको दूर कर दिया, काफी दूर कर दिया, तो ये मेरे को छोटा दिखने लगेगा। आप भी डेली लाइफ के अंदर बहुत बार ऐसी चीजों को देखते होंगे कि जब आप दूर से देखते हैं तो आपको चीजें छोटी-छोटी दिखती हैं, लेकिन जब वो पास आ जाता है तो वो चीज आपको क्लियर दिखने लगती है। तो इसके पीछे क्या रीजन है? देखो ऑब्जेक्ट तो उतना ही है ना, ऑब्जेक्ट छोटा या बड़ा तो नहीं हुआ, फिर भी चीजें जब दूर हो तब अनक्लियर दिखती हैं, लेकिन जब पास हो तो काफी क्लियर दिखती हैं। तो इसके पीछे जो रीजन होता है वो है कि उस ऑब्जेक्ट के द्वारा जो हमारी आईज पर एंगल सबटेंड किया गया है वो कितना है। फॉर एग्जाम्पल ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक, ए बी, जिसकी हाइट है एच, ये है आई जिसके पास है, तो ये इस पर इतना एंगल सबटेंड करेगा, मान लेते हैं थीटा वन। यदि हम इसको दूर ले जाएं आई से, तो उस कंडीशन में ये ऑब्जेक्ट अभी भी इसकी हाइट उतनी ही है, तो इस कंडीशन में जो एंगल होगा वो बहुत कम हो जाएगा। यहां एंगल ज्यादा है, यहां एंगल कम है। तो इस ऑब्जेक्ट के द्वारा आई पर जो एंगल सबटेंड किया गया है वो कम है और यहां पर ज्यादा है। जब एंगल ज्यादा होता है तो उस कंडीशन में हमें जो इमेज, जो ऑब्जेक्ट है वो क्लियर दिखाई देता है। लेकिन कितना पास ला सकते हैं? यदि बहुत छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट हैं तो उनको हम देखना चाहें, बहुत छोटे हैं माइक्रो लेवल के, तो उस कंडीशन में हम यदि ऑब्जेक्ट्स को देखना चाहें क्लियर तो हमें बहुत ज्यादा पास लाना पड़ेगा। लेकिन कितना ज्यादा पास तक ला सकते हैं? जो आई से अप्रोक्सीमेशन में 25 सेंटीमीटर की डिस्टेंस तक ही यहां तक ला सकते हैं। यदि उससे और पास लाएं तो हमें आईज को, आईज पर स्ट्रेन देनी पड़ेगी। तो उस कंडीशन में यदि मैं बात करूं कि बिना स्ट्रेन दिए यदि हम देखना चाहें तो 25 सेंटीमीटर से थोड़ा पीछे ही इसको रखना पड़ेगा।
यानी कि इस लिमिट से ज्यादा हम आईज के पास नहीं ला सकते, एक लिमिट से ज्यादा, तो एक लिमिट से ज्यादा इस एंगल को हम ज्यादा नहीं बना सकते, तो एक लिमिट से ज्यादा ये चीजें हमें क्लियर नहीं दिखेंगी। तो जब छोटी-छोटी चीजों को हमें देखना होता है तो उस कंडीशन में हम कोई इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं जिसके कारण ये वाला जो एंगल है ये इंक्रीज हो जाए और उसकी वजह से हमें जो चीजें हैं, ये वाला जो ऑब्जेक्ट है ये क्लियर दिखने लगे। तो इसके लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है उसी को हम कहते हैं Microscope. तो सबसे पहले अपने देखेंगे सिंपल Microscope क्या होता है और उसके बाद हम देखेंगे कंपाउंड Microscope. अ, अब देखो कि हम जो मैक्सिमम, अ, किसी ऑब्जेक्ट का जो एंगल एक्सटेंड कर सकते हैं किसी, अ, जो अपनी, अ, बिना किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज किए, उसके कंपैरिजन में जो हम इंस्ट्रूमेंट लगाकर एंगल एक्सटेंड कर सकते हैं इसी को ही हम कहेंगे मैग्निफिकेशन। तो जो अपने यहां पर मैग्निफिकेशन यूज करेंगे वो एंगुलर मैग्निफिकेशन होगा, एंगुलर मैग्निफिकेशन ये यूज करेंगे। Angular magnification m is equal to theta of image, यानी कि एंगल सबटेंड, अ, जो सबटेंड किया जाएगा इमेज के द्वारा इस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से, divided by angle subtend by object, जितना ये मैक्सिमम हम बना सकते हैं, ये हम बना सकते हैं मैक्सिमम, और ये किसी इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से जो बनाया जाएगा, तो इनका जो रेशियो होगा यहां से हम मैग्निफिकेशन मिलेगा। तो यदि मैं बात करूं Microscope का यूज किया जाता है ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए, ये ज्यादा एंगल सबटेंड करवाने के लिए, तो यहां पर जो मैग्निफिकेशन मिलेगा हमें मोर देन वन ही मिलेगा। अब वो प्लस माइनस हो सकता है कि इमेज उल्टी बन रही है या, अ, इन्वर्टेड या इरेक्ट बन रही है, कैसी बन रही है, तो प्लस माइनस यहां पर हो सकता है, लेकिन जो, अ, मैग्निफिकेशन का मैग्नीट्यूड रहेगा वो मोर देन वन रहेगा। तो यहां तक बताओ कि यहां तक आपको कोई कंफ्यूजन है तो मुझे पोल के अंदर बताओ। अब मैं स्टार्ट करने वाला हूं सिंपल Microscope. हाँ गाइस, जो बच्चे इस lecture को यूट्यूब या किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं वो मुझे, अ, कमेंट्स के अंदर बताओ कि हमें समझ में आया या नहीं आया। हाँ guys, very good guys, very good, बहुत अच्छे, वेरी गुड रेस्पॉन्स। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं सिंपल Microscope. सिंपल Microscope बिल्कुल सिंपल है, आपको हाथों हाथ समझ आ जाएगा कि है क्या ये चीज। देखो सिंपल Microscope के लिए जो यूज किया जाता है, एक कन्वर्जिंग लेंस यूज किया जाता है जिसकी फोकल लेंथ कम होती है। कन्वर्जिंग कहें या फिर अपने कहें कॉन्वेक्स लेंस, इसको हम यूज करते हैं जिसकी फोकल लेंथ क्या होती है, कम होती है। क्यों करते हैं? वो इसकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं कन्वेक्स लेंस की, उस प्रॉपर्टीज के कारण हम इसका यूज करते हैं। देखो मैं यहां पर एक कॉन्वेक्स लेंस बना रहा हूं इस तरीके से, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये वाला पॉइंट इस तरफ है, इसका जो प्रिंसिपल फोकस है वो इस तरफ है। इस तरफ यदि मैं लिखूं F1 और इस तरफ लिखूं F2 और इस तरफ रहेगा इसके लिए जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है और इसके लिए यहां पर रहेगा C1। जब ऑब्जेक्ट को अपने इनफाइनाइट पे रखते हैं तो इमेज कहां बनती है, यहां पर बनती है। जब अपने यहां पर ले आते हैं बियॉन्ड C, इस C2 के बियॉन्ड, तो इमेज यहां पर बनती है। जब इस C2 पर ले आते हैं तो इमेज यहां पर बनती है और सेम साइज बनती है। हमें Microscope के लिए यूज करना है, यानी कि ऑब्जेक्ट को बड़ा यूज करना है, ऑब्जेक्ट को बड़ा देखना है। यदि अपने इन दोनों के बीच में ले आए यहां पर, तो इमेज इस तरफ बनेगी और बड़ी बनती है, बड़ी बनती है ना। जब यहां पर अपने ले आए F2 पर, तो इमेज कहां बनेगी, इमेज इस तरफ बनेगी, इनफाइनाइट पर बनेगी। जब हम इन दोनों के बीच में रख देंगे, यहां और यहां पर, इसके बीच में, तो यहां पर जो इमेज बनती है वो इस तरफ बनेगी और बड़ी बनेगी और सीधी भी बनेगी। देखो यदि हम चीजों को इन्वर्टेड देख पा रहे हैं तो हमें उसको यूज करने में थोड़ी दिक्कत होगी। आपने बहुत बार ये देखा होगा कि जो वॉचेस को रिपेयर करने वाले मैकेनिक होते हैं वो इनका यूज करते हैं। उनके पास एक इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट होता है, एक इस तरीके का लेंस होता है जो किसी मेटल के फ्रेम के अंदर होता है, तो वो उसको आईज के अंदर लगा लेते हैं यहां पर और एक आई से देखते रहते हैं और ऑपरेट करते रहते हैं। बाय चांस यदि उनको इमेज इसकी उल्टी दिख रही होती, इन्वर्टेड इमेज दिख रही हो, तो क्या वो ऑपरेट कर पाएंगे? जहां किसी चीज का, किसी पार्ट का हेड है वहां उसको टेल दिखे और टेल की जगह उसको हेड दिखे, तो गड़बड़ हो जाएगी सारी। तो इमेज यहां से जो इसका जो सिंपल Microscope होता है इसके अंदर हम इमेज को कहां बनाते हैं, इमेज को एक तो बनाते हैं इरेक्ट और साथ में बनाते हैं लार्ज। तो इसके लिए हम जो रखते हैं इसको अप्रोक्सीमेशन में यहां पर इसके पास रखते हैं F2 के पास इस तरफ, ताकि इसकी जो इमेज बने इस तरफ बने और इरेक्ट बने और बड़ी बने। अब देखो, मैं यहाँ पर आपको एक ऑब्जेक्ट रखकर इसकी इमेज ये बनाकर दिखाता हूँ। ये है ए, ये है पॉइंट बी। ये जो यहाँ जाएगा, ये कहाँ से निकलेगा? ये यहाँ से निकलेगा। इसी तरीके से जो यहाँ से जाएगा वो यहाँ से निकलेगा और इसकी जो इमेज बनेगी कहीं यहाँ पर बनेगी और ये बनेगा ए डैश और ये बनेगा बी डैश। तो इमेज देखो यहाँ से इरेक्ट है, वर्चुअल है और क्या है, बड़ी है। तो हमें वर्चुअल या रियल से कोई ज्यादा ऑब्जर्वर को अ, मतलब नहीं होता, किसी मैकेनिक को मतलब नहीं होगा, उसे तो सिर्फ उसकी इमेज दिखनी चाहिए और कैसी दिखनी चाहिए, बड़ी दिखनी चाहिए और सीधी दिखनी चाहिए। तो इसीलिए इस कंसेप्ट का या इस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं जो वॉच को रिपेयर करने वाले मैकेनिक इसका यूज कर लेते हैं। अब देखो, अब अपने देखते हैं कि यहाँ पर जो हमें मैग्निफिकेशन मिलता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, वो अपने समझे सबसे पहले। अब देखो कि फॉर एग्जांपल ये ऑब्जेक्ट था ए बी, ए बी को बिना इंस्ट्रूमेंट हम यूज किए कितना इससे एंगल सबटेंड करवा सकते हैं आई पर, वो सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं। फिर जो इस इमेज ने यहाँ पर एंगल सबटेंड किया है आई के ऊपर, वो कितना एंगल है, फिर अपने इन दोनों का करेंगे, रेशियो लेंगे और यहाँ से अपने को जो मैग्निफिकेशन है वो मिलेगा। अब देखो, ये था A B object, A B, इसकी हाइट अपने मान ले एच है, यहाँ पर थी, इसके सामने था ऑब्जर्वर और इसकी आई थी ऐसे। तो ये जो एंगल इतना सबटेंड कर रहा था इसकी आई पर, हम मैक्सिमम कितना पास लेकर जा सकते हैं? मैक्सिमम हम d is equal to twenty five centimetre तक ही पास ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा मैं इसको लिखूँगा थीटा नोट। तो इस थीटा नोट के लिए यदि मैं टेन थीटा लिखूं, tan theta naught is equal to H by D perpendicular by base, ये यहाँ से हमें मिलता है। यदि थीटा छोटा हो तो टेन थीटा की जगह अपने थीटा भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर इसकी जगह बनेगा theta naught is equal to H by D. ठीक, अब हमने यहाँ पर क्या बनाई है, यहाँ पर बनाई है एक इमेज जिसके लिए यदि मैं एंगल लूँ, ये वाला एंगल लेता हूँ मैं थीटा आई, इस एंगल की वैल्यू मैं कैलकुलेट करता हूँ कि ये एंगल कितना है। मान लेते हैं जो इमेज बनी है ये एच डैश है, इसकी जो डिस्टेंस है वो v है जो इमेज। तो यहाँ से यदि मैं थीटा आई की या टेन थीटा आई की कैलकुलेशन करूँ तो ये बनेगी h dash divided by v।
इसी तरीके से यदि मैं थीटा आई के लिए पुट करूं यहां पर theta i, sorry tan theta की जगह थीटा आई लिखूं तो यह बनेगा एच डैश बाई वी। अब इस ट्रायंगल को देखो, इन दो ट्रायंगल्स को, एक तो ये वाला ट्रायंगल यहां तक का और एक ये वाला ट्रायंगल, इस पॉइंट को लिख देता हूं मैं ओ, तो A dash B dash O और ए बी ओ में देखो तो यहां पर ये जो डिस्टेंस बनेगी इसको हम लिखेंगे यू। ये एच बी बनेगा एच, ए बी बनेगा एच और ये बनेगा यू। तो यहां से भी यदि थीटा आई ले, लें तो वो भी क्या बनेगा, एच बाई यू बनेगा। ठीक, अब देखो अपने पास दोनों ये एंगल आ चुके हैं इस तरीके से, थीटा आई और थीटा नोट। तो इन दोनों को लेकर अपने यहां से मैग्निफिकेशन हमें यहां से मिलता है m is equal to theta i divided by theta naught. तो यहां से अपने चाहें तो यहां यदि मैं पुट करूं h by d, h by d और यहां पर यदि मैं पुट करूं थीटा नोट की जगह h डिवाइडेड बाय u, तो यहां से, सॉरी उल्टा हो गया ये, आई की जगह पुट करेंगे h बाई यू और यहां पर पुट करेंगे h बाई डी, तो h से h कैंसिल और ये बना d बाई यू, ये आ गया m का फॉर्मूला। लेकिन अब देखो, अब खास बात क्या है हमारे लिए, खास बात है कि हम इस इमेज को कहां पर बनाना चाहते हैं। यदि इमेज को हम कहां पर बनाना चाहें, इनफाइनाइट पर बनाना चाहें, तो इसको कहां पर रखना पड़ेगा, इसको इस तरफ फोकल लेंथ पर रखना पड़ेगा ऑब्जेक्ट को। तो u की वैल्यू क्या हो गई, यहां पर हो, u की वैल्यू हो गई f। तो जब इमेज कहां बनती है, इनफाइनाइट पर बनती है, तो m इज इक्वल टू लिखा जाएगा d बाई एफ। ठीक, दूसरी बात, हो सकता है हम इस इमेज को 25 सेंटीमीटर से इधर इधर बनाना पड़ेगा, तो कम से कम कितना पास ला सकते हैं इस इमेज को, 25 सेंटीमीटर पास ला सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग यदि अपने v की पोजीशन फाइंड करें, u की वैल्यूज पुट करके, तो यहां से जो हमें m मिलता है उसका फॉर्मूला बनता है 1 प्लस डी बाई एफ। ये 1 प्लस डी बाई एफ क्या है कि ये है इमेज, ये है मैग्निफिकेशन तब जब इमेज कहां बन रही है, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पर बन रही है। यह है मैग्निफिकेशन तब जब कहां बन रही है इमेज, इनफाइनाइट पर बन रही है, बहुत दूर बन रही है। तो यदि हम इमेज को विदाउट स्ट्रेन देखना चाहते हैं, आईज पर स्ट्रेन डाले, तो उसके लिए इमेज इनफाइनाइट पर बननी चाहिए, यानी कि ये वाली सिचुएशन को हम लेकर चलते हैं m is equal to D by F. Otherwise हो सकता है कि कहीं d twenty five centimetre से लेकर इनफाइनाइट के बीच में भी कहीं बने, तो तब हम इन फॉर्मूलाज को लेकर ये कैलकुलेशंस करते हैं। तो ये दो एक्सट्रीम सिचुएशंस मैंने बताई हैं कि यहां पर जो मैग्निफिकेशन है वो d बाई एफ होगा इनफाइनाइट पर, और 25 जब बिल्कुल पास ले आएंगे इमेज को तो उस कंडीशन में 1 प्लस डी बाई एफ होता है। तो बीच वाली सिचुएशन भी हमें कोई हो सकती है, लेकिन हम जब प्रैक्टिकली यूज करते हैं तो इस सिचुएशन को प्रेफर करते हैं और इसी पर ही, इसी को लेकर ही हम जो कैलकुलेशंस है वो सारी करते हैं। तो इस तरीके से हमें सिंपल Microscope के बारे में पता चलता है। तो इनिशियल में मैंने आपको बताया था कि इसकी फोकल लेंथ ज्यादा रखी जाती है। क्यों ज्यादा रखी जाती है? क्योंकि एफ ज्यादा होगा तो मैग्निफिकेशन हमें ज्यादा मिलता है, तो ज्यादा मैग्निफिकेशन के लिए इसकी फोकल लेंथ ज्यादा रखी जाती है। सॉरी, इसकी फोकल लेंथ कम रखी जाती है, ज्यादा मैग्निफिकेशन के लिए इसकी फोकल लेंथ कम रखी जाती है, छोटी रखी जाती है। अब देखो, यदि मैं बात करूं, यहां पर एक लेंस लगा हुआ है, तो इस लेंस की एक लिमिट होती है कि ये इतना ही मैक्सिमम मैग्निफिकेशन कर पाएगा। यदि हम चाहते हैं कि और ज्यादा हम मैग्नीफाई करें ऑब्जेक्ट की इमेज को, तो उस कंडीशन में हम सिंपल Microscope के बजाय कंपाउंड Microscope यूज करते हैं, जिसमें एक के बाद दो, तीन, चार या यूं कहा जाए कि एक से ज्यादा लेंस हमें यूज करने पड़ते हैं और फिर वहां से हमें जो मैग्निफिकेशन मिलेगा वो ज्यादा मिलेगा। यदि एक लेंस के लिए यदि मैं बात करूं तो इसका जो प्रैक्टिकली जो मैग्निफिकेशन होता है वो लगभग नाइन के आसपास होता है। तो हम चाहते हैं कि हम किसी ऑब्जेक्ट को नाइन टाइम्स से भी ज्यादा टाइम्स देखना चाहें, हंड्रेड टाइम्स या टू हंड्रेड टाइम्स, तो उस कंडीशन में फिर हमें कंपाउंड Microscope का यूज करना पड़ता है। तो यहां तक बताओ कि यहां तक आपको कितना समझ में आया। अब मैं स्टार्ट करवाऊंगा आपको कंपाउंड Microscope. जो बच्चे इस lecture को ऐप में देख रहे हैं वो मुझे पोल के अंदर बताओ कि आपको कितना समझ में आया, और जो बच्चे इस lecture को यूट्यूब या किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ कि आपको कितना समझ में आया। Very good response, very good guys. Okay, चलिए गाइस, अब अपने स्टार्ट करेंगे कंपाउंड Microscope. कंपाउंड Microscope के अंदर हम कम से कम दो लेंस, दो से ज्यादा भले ही हो जाएं, लेकिन कम से कम दो लेंस हम यूज करते हैं और वहां से फिर अपने देखते हैं कि मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होगा और किस तरीके से हम जो इसका कंसेप्ट है वो क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं कंपाउंड Microscope.
कंपाउंड Microscope के अंदर दो लेंस होंगे, एक तो होगा ऑब्जेक्ट की तरफ और एक होगा आईज की तरफ। तो जो होगा ऑब्जेक्ट की तरफ उसको लिखते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस, और जो होगा आईज की तरफ इसको लिखते हैं आई पीस। इनका जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो इस तरीके से है। यहां पर इस तरफ है ऑब्जर्वर, यहां पर बैठा है, यहां पर है आईज, तो ये क्या हो गया आई पीस। इस तरफ रखा हुआ है ऑब्जेक्ट ए बी, ठीक। मान लेते हैं इसकी जो फोकल लेंथ है वो यहां तक है एफ नॉट, यहां है, और इसकी जो फोकल लेंथ है वो मान लेते हैं अपने यहां से यहां तक है F E, focal length of eye piece. इन दोनों के बीच का जो गैप होगा इसको अपने कहेंगे ट्यूब लेंथ। ये जो, अ, दोनों के दोनों लेंसेज हैं ये एक पाइप के अंदर फिट होते हैं और उस पाइप की जो बीच की लेंथ है उनको हम इंटरचेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन इमेज को बनाने के लिए। अब देखो इसको रखा जाता है यहां पर एफ और सी के बीच में कहीं, तो जिसके कारण क्या होगा, इसकी इमेज बनेगी इस तरफ, ये इस तरफ, ये रेज इस तरफ गई और ये यहां से गई और ये यहां से गई, यहां पर इमेज बनेगी और एक रियल इमेज बनेगी। इसके कंपैरिजन में कुछ बड़ी बनेगी क्योंकि इसने इसको मैग्नीफाइड कर दिया पहले, तो कुछ इस, अ, ये वाला लेंस कुछ इसकी, कुछ इसको मैग्नीफाइड करेगा, फिर ये वाला लेंस इसको और मैग्नीफाइड करेगा। तो जो दो लेंस होते हैं या तीन लेंस होते हैं उनके लिए जो मैग्नीफिकेशन अपने कैलकुलेट करते हैं वो मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट करते हैं। मान लो फाइव टाइम इसने इंक्रीज किया, फाइव टाइम इसने किया, तो टोटल कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। या टेन टाइम्स इसने इंक्रीज किया, टेन टाइम इसने इंक्रीज किया, तो टेन इंटू टेन कितना हो गया, हंड्रेड टाइम्स इंक्रीज हो गया। अब जो ये वाली इमेज बनेगी ये इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। तो ये वाली इमेज कैसी होनी चाहिए, रियल होनी चाहिए, तभी तो यहां से जो रेज हैं वो इधर जाएंगी और इससे जो फिर इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। यदि इधर वर्चुअल इमेज बनेगी तो वर्चुअल इमेज का मतलब है कि रेज वहां पर आ नहीं रही, तो इसके अंदर से फिर कैसे जाएंगी, फिर ये लेंस तो तब अपना काम नहीं कर, कर पाएगा वर्चुअल के लिए। तो यहां पर रियल इमेज बनेगी और इस तरीके से, अ, रियल इमेज के लिए इसको एफ से इधर या एफ के जस्ट ऊपर होना चाहिए इस तरफ।
तो यहाँ से जब रेज इसमें से होकर जाएँगी तो ये रेज कुछ इधर और कुछ यहाँ से इधर होंगी। तो जो इमेज बनेगी फाइनल वो कुछ यहाँ पर इस तरीके से बनती है। ये बनेगी, यहाँ पर बनेगा ए डैश बी डैश और यहाँ पर बनेगा A double dash B double dash. Final image जो बनी है ये यहाँ पर हमें वर्चुअल दिख रही है, लेकिन जो बीच में बनेगी इंटरमीडिएट ये वर्चुअल नहीं होनी चाहिए। अब देखो जो फर्स्ट वाले ने इमेज बनाई यहाँ पर, ठीक, तो इसका जो मैग्निफिकेशन होगा, इसका जो मैग्निफिकेशन है, ये एंगल मान लेते हैं बीटा है और ये एंगल मान लेते हैं बीटा है। तो यहाँ से हम मैग्निफिकेशन यदि, अ, कैलकुलेट करें या फिर इन दोनों एंगल्स को लेकर अपने जो मैग-, अ, मैग्निफिकेशन है उसकी बात कर सकते हैं। तो यहाँ से जो मैग्निफिकेशन मिलता है फर्स्ट के लिए, ऑब्जेक्ट के लिए, वो बनता है L divided by F naught. जो इसने मैग्निफिकेशन दिया है वो बनता है M is equal to eye piece के लिए। आई पीस के लिए, अ, ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा और हम चाहते हैं इस इमेज को अपनी मर्जी से कहीं भी बना सकते हैं। इसके लिए जो इस लेंस को आगे पीछे हम कर सकते हैं, लेकिन हमें इस बात पर फोकस करना है कि जो इसका, अ, इसका जो फोकस है, प्रिंसिपल फोकस, और इन दोनों के बीच में ही ये इमेज बने, तो उस कंडीशन में ही हमें इस तरीके का जो होगी इमेज वो मिलेगी। अब देखो इसके बाद यदि मैं बात करूँ ये आई पीस है, तो हम चाहें तो इस इमेज को कितनी डिस्टेंस पर बना लें, 25 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर बना लें, 30 सेंटीमीटर की, 40 सेंटीमीटर की, या बहुत दूर इनफाइनाइट पर बना सकते हैं। यदि हम चाहते हैं कि विदाउट स्ट्रेन आईज पर दिए हम इस इमेज को देखें तो इमेज कहाँ बननी चाहिए, इनफाइनाइट पर बननी चाहिए यहाँ से। और इसके लिए उस कंडीशन में जो इसका मैग्निफिकेशन होता है वो हम लिखते हैं डी बाई एफ। अदरवाइज जब हम इसको 25 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर लिखते, आ, इमेज को बनाएँ तब ये मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हम यूज करते हैं। बीच वाली सिचुएशन में कोई और फॉर्मूला भी हो सकता है, लेकिन हम इसी सिचुएशन को ज्यादा प्रेफर करते हैं। तो इसी को लेकर यदि मुझे पूरे इस Microscope का मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करना हो तो हम लिखेंगे M naught into M E, और एम नोट इसकी जगह पुट करेंगे एल, एफ नोट और इसकी जगह एम ई की जगह पुट करेंगे डी बाई एफ। तो इस तरीके से हमें इसकी वैल्यूज यहाँ से मिल जाएँगी।
तो ये हो गया मैग्निफिकेशन का तरीका, ये हो गया मैग्निफिकेशन का अपना तरीका और ये फॉर्मूला। होपफुली ये वाला आपको प्रोसीजर समझ में आया होगा। तो इस तरीके से हमें क्या करना होता है, इनके लिए इमेज फॉर्मेशन पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मैग्निफिकेशन पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इन क्वेश्चंस को अपने सॉल्व करना है। तो पहले यहां तक बताओ कि यहां तक आपको समझ में आया या नहीं आया। जो बच्चे इस lecture को ऐप में देख रहे हैं वो तो मुझे बताओ पोल के अंदर, और जो बच्चे इस lecture को यूट्यूब या किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं वो मुझे बताओ कमेंट्स के अंदर कि ये आपको कितना समझ में आया। अब इसके ऊपर मैं आपको न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगा, वहां से आपके जो कंसेप्ट है और क्लियर होंगे, क्योंकि Physics में बिना न्यूमेरिकल किए या बिना सिचुएशंस को प्रैक्टिकली समझे हम यदि सिर्फ थ्योरी के बेस पर कंसेप्ट को एग्जैक्ट समझना चाहें तो वो हम नहीं समझ पाते। तो न्यूमेरिकल्स के बिना कुछ नहीं है। तो अब मैं आपको न्यूमेरिकल करवाऊंगा, वहां से जो आपके कंसेप्ट हैं वो और क्लियर हो जाएंगे। चलिएगा, मैं इसको हटाता हूं। अब देखते हैं अपने न्यूमेरिकल की जो न्यूमेरिकल है वो क्या अपने को गिवन है, और इस ऐसे यदि न्यूमेरिकल्स आए तो उनको किस तरीके से हमें सोल्व करना चाहिए। ओके गाइस, तो यहां पर आपको एक क्वेश्चन शो हो रहा है, इसके, अ, अंदर क्या लिखा गया है, a microscope consisting of two convex lenses of focal length 2 centimetre and 5 centimetre placed 20 centimeter apart, where must the object be placed so that the final image virtual, जो कि वर्चुअल है, is at a distance of 25 centimeter from the eye. चलिए, जैसा जैसा इस क्वेश्चन में गिवन है वैसा वैसा अपना नोट कर लेते हैं और फिर इसको देखते हैं। एक लेंस तो यहां पर है जिसको अपने बोलेंगे ऑब्जेक्टिव, ये है दूसरा आई पीस, ऑब्जेक्टिव और ये है आई पीस। इसकी फोकल लेंथ कितनी है? इसकी फोकल लेंथ है 2 सेंटीमीटर और इसकी फोकल लेंथ कितनी है? 5 सेंटीमीटर। अ, और इनके बीच का जो गैप है वो कितना है? 20 सेंटीमीटर। इसमें लिखा गया है कि ऑब्जेक्ट को कहां रखें कि जो फाइनल इमेज बने, अ, वो कितनी बने, वो 25 सेंटीमीटर बने, यानी कि इस वाले से 25 वर्चुअल बनती है, इस तरफ बनती है, तो फाइनल 25 सेंटीमीटर बने इसके इस तरफ। ठीक, अब इसको समझें।
आ, देखो, इस लेंस को हम प्रेफर करते हुए, हमें नहीं पता इसके लिए ऑब्जेक्ट को हमें कहां रखना है, इसको प्रेफर करते हुए हम इसकी जो सिचुएशन है वो फाइंड करेंगे कि इसके लिए ऑब्जेक्ट कहां रखा हुआ है। इसके लिए जो ऑब्जेक्ट होगा वो कौन सा होगा जो इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी, यानी कि हमें इसके लिए इमेज की जो पोजीशन है वो ढूंढनी है। चलिए गाइस, इसके लिए अपने देखते हैं, इसकी कैलकुलेशंस करते हैं। ओके, <clears throat> तो ये है एक लेंस जिसकी जो फोकल लेंथ है वो है 5 सेंटीमीटर। ये कौन सा लेंस है? ये है कॉन्वेक्स लेंस। क्वेश्चन में हमें ऐसा गिवन है। इसके यहां पर हमें नहीं पता जो इस साइड लेफ्ट साइड है ऑब्जेक्ट कहीं रखा हुआ है, यूं मान लेते हैं। इसके जो इमेज बनी है वो इस तरफ बनी है, वर्चुअल है। वर्चुअल होने का मतलब कि इस तरफ, यदि रियल होती तो इस तरफ बन जा, बनती वो, तो वर्चुअल है तो इस तरफ। कितनी डिस्टेंस पर? 25 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर। अब देखो इधर वाली जो डिस्टेंसेस होती हैं वो हम क्या लेते हैं? नेगेटिव, और इधर वाली जो डिस्टेंसेस होती है वो लेते हैं पॉजिटिव। फोकल लेंथ कॉन्वेक्स की इधर बनती है फोकल लेंथ, तो ये भी पॉजिटिव लेंगे फोकल लेंथ। चलिए लेंस फॉर्मूला यूज करते हैं, one by V minus one by U is equal to one by F. इधर इधर वाली डिस्टेंसेस नेगेटिव, उधर उधर वाली पॉजिटिव। तो वन बाई वी, वी की जगह आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव, ये है minus one by U. U के बारे में हमें कोई आइडिया नहीं कि यू क्या है, ये अपने आप आएगा बाद में। Is equal to one by F, F की जगह अपने पुट करेंगे फाइव, ये माइनस वाला उधर जाकर प्लस में हो जाएगा, minus one by U is equal to one by five plus one by twenty five. LCM लेंगे, कितना बनेगा? ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव को फाइव से करेंगे तो फाइव, और यहां बनेगा फाइव, और यहां बनेगा वन, और ये कितना बनेगा? Minus one by U six by twenty five. दोनों को पलट दें, दोनों को यदि अपने पलट दें तो ये बनेगा यहां से u is equal to minus twenty five by six centimetre. Minus का साइन क्या इंडिकेट कर रहा है? माइनस का साइन ये इंडिकेट कर रहा है कि जो इमेज बनी है वो इस तरफ बनी है, तो हमने ऑब्जेक्ट को इस तरफ ही लेकर चले थे, यानी कि हमें ये पता चल चुका है कि यहां से जो डिस्टेंस है वो 25 बाय 6 सेंटीमीटर है।
ठीक, इन दोनों के बीच का गैप कितना है? इन दोनों के बीच का गैप है 20। इमेज यहां पर बनी है, फर्स्ट वाले ने जो बनाई थी यहां पर, इधर से कितनी 25 बाय 6, तो अपने इधर वाली डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। ये कितनी बचेगी? 20 माइनस 25 बाय 6। तो कैलकुलेट करें इसको यदि, तो ये बनेगा 120 माइनस 25 यानी कि 95 बाय 6 बनेगा इस तरीके से। तो यहां तक जो अपने कैलकुलेशंस हैं वो अपने कर चुके हैं। ठीक, ये बना गया, बना 95 बाय 6। अब ये कट सकते नहीं तो इसको इतना ही पड़ा रहने दें। ऑब्जेक्ट की पोजीशन पूछी है हमसे, यू जो इनिशियल वाला था, हमें नहीं पता वो कितनी है, लेकिन हमें इसकी फोकल लेंथ पता है और इसने जो इमेज बनाई है उसकी पोजीशन पता है। तो फिर से हम इसके लिए फॉर्मूला यूज करते हैं, 1 divided by v minus 1 divided by u is equal to 1 by f. V देखो कितना है, uh, v है 95 बाय 6, तो उल्टा करेंगे तो 6 बाय 95 बन जाएगा। माइनस में u पता नहीं कितना है, is equal to 1 by f, f की वैल्यू कितनी है 2, किस तरफ, आ, ये उस तरफ रहेगा तो पॉजिटिव रहेगा। V इस तरफ था इस लेंस के कंपैरिजन में, तो हमने यहां पर पॉजिटिव साइन लगाया है। अब इसको उधर भेजें तो ये जाकर वहां पर बन जाएगा माइनस में, तो लिखेंगे minus one by U one by two minus six by ninety five. तो अब यदि अपने एलसीएम इनका ले नहीं सकते तो क्या करो, सीधा ही मल्टीप्लाई कर दिया करो जब एलसीएम आप ना लेना आता हो या ना ले पा रहे हो तो, और इनको फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा 95 माइनस 12, तो 1 by U is equal to ये बनेगा 83 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 95। पलट दे दोनों को, दोनों को पलट दें तो u की जो वैल्यू बनेगी u is equal to वो कितना बनेगा 2 इंटू नाइन्टी फाइव यानी कि 190 डिवाइडेड बाय 83। यहां पर माइनस है तो ये माइनस रहेगा और ये आएगा सेंटीमीटर, यानी कि 2 से थोड़ा सा ज्यादा आएगा और माइनस में, माइनस का मतलब है कि इस तरफ पुट करना है, और 2 से थोड़ा सा ज्यादा और इस तरफ यानी कि फोकल लेंथ से ये थोड़ा सा, अ, जो प्रिंसिपल फोकस है उससे थोड़ा सा इस तरफ। तो इसको कैलकुलेट कर लिया और हमारा जो आंसर वो आ जाएगा कि ऑब्जेक्ट को यहां पर हमने रखना है। तो इस तरीके से हमें इन क्वेश्चंस को सोल्व करना होता है जो भी Microscope से रिलेटेड जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। होपफुली आज का सेशन आपके लिए बेहद इंटरेस्टिंग और नॉलेज वाला रहा होगा। तो, अ, अपने अब मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर, जहां पर अपने इस टॉपिक के ऊपर नीट के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे, जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन हैं आए हुए उनको भी डिस्कस करेंगे। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट।